हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मानव में गुणसूत्र दो प्रकार के होते हैं, जिसमें से पहला प्रकार होता है ऑटोसोम्स या ऑटोसोमल गुणसूत्र। ये ऐसे गुणसूत्र होते हैं जो मनुष्यों के शरीर के लक्षणों को व्यक्त करने में हेल्प करते हैं, यानी उसके शरीर के सारे दैहिक लक्षण यानी कायिक लक्षणों को प्रकट करने का काम यही ऑटोसोम्स या ऑटोसोमल गुणसूत्र करते हैं। इसी तरह से दूसरे प्रकार के जो गुणसूत्र होते हैं, जिनका नाम लिंग गुणसूत्र होता है या जिनको सेक्स क्रोमोजोम्स भी कहा जाता है, इन गुणसूत्रों का काम मनुष्यों के अंदर लिंग का निर्धारण करना होता है। अर्थात ये गुणसूत्र ये निर्धारित करते हैं कि होने वाला बच्चा नर होगा या मादा, यानी उसके अंदर नर का कैरेक्टर होगा या मादा कैरेक्टर होगा। उसके लिए ये केवल दो गुणसूत्र ही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जो नर में एक्स और वाई होते हैं, जबकि मादा में एक्स एक्स होते हैं, जिसको लिंग गुणसूत्र या सेक्स क्रोमोजोम कहते हैं। दोस्तों, आज के भी इस वीडियो में हम लोग मानव में गुणसूत्रीय विकारों के बारे में अध्ययन करेंगे, अर्थात ऐसे विकारों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे जो मानव के इन दोनों प्रकार के गुणसूत्रों में डिसऑर्डर की वजह से हो जाते हैं और जनरली ये एक आनुवंशिक रोग होते हैं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र होते रहते हैं। दोस्तों, मानव में गुणसूत्रीय विकार यानी क्रोमोजोमल डिसऑर्डर इन ह्यूमन मुख्यतः दो प्रकार से हो सकते हैं, क्योंकि गुणसूत्रों में परिवर्तन दो प्रकार से हो सकता है, जिसमें से पहला प्रकार यूप्लॉइडी होता है और दूसरा प्रकार एन यूप्लॉइडी होता है। दोस्तों, यूप्लॉइडी या जिसको हिंदी में सुगुणिता तथा पॉलीप्लॉइडी जिसको बहुगुणिता कहा जाता है, इसमें गुणसूत्रों के पूरे सेट का या तो योग हो जाता है या विलोपन हो जाता है। जैसे टू एन प्लस एन में एक पूरे सेट का योग हो गया है या टू एन माइनस एन में एक पूरे सेट का वियोग हो गया है। बहुगुणिता या पॉलीप्लॉइडी, यदि गुणसूत्र सेटों की संख्या टू एन से अधिक होती है तो इसे बहुगुणिता या पॉलीप्लॉइडी कहते हैं। जैसे थ्री एन को त्रिगुणित ट्रिप्लॉइड, फोर एन को चतुर्गुणित टेट्राप्लॉइड, फाइव एन को पंचगुणित पेंटाप्लॉइड आदि कहा जाता है। और ये बहुगुणित यानी पॉलीप्लॉइडी अवस्था जंतुओं में बहुत कम दिखाई देती है, लेकिन पौधों में ये अक्सर दिखाई देती है।
इसी प्रकार गुणसूत्रों में एक दूसरा विकार है असुगुणिता या एनयूप्लॉइडी। इसमें गुणसूत्र सेट में एक या कुछ गुणसूत्रों का योग या विलोपन हो जाता है। एक सेट में एक गुणसूत्र के योग को एकाधिसूत्रता या ट्राइसोमी कहते हैं, जैसे टू एन प्लस एन। इसी तरह टू एन प्लस टू को टेट्रासोमी कहते हैं। गुणसूत्र सेट में एक गुणसूत्र की कमी होने पर उसे एक न्यून सूत्रता या मोनोसोमी या हाइपोप्लॉइडी कहते हैं, जैसे टू एन माइनस एन। और इस प्रकार की ट्राइसोमी, टेट्रासोमी या मोनोसोमी अवस्था जंतुओं और मनुष्यों में बहुत कॉमन है और ये अक्सर देखी जाती है। तो आगे के वीडियो में हम लोग इसी सब की यानी असुगुणिता जिसको एन्यूप्लॉइडी कहा जाता है के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे और उसमें भी कॉमन ट्राइसोमी वाली बीमारियों के बारे में अक्सर हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में ट्राइसोमी से होने वाले रोगों के बारे में अध्ययन करते हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने ऑटोसोमल गुणसूत्रों में होने वाले विकारों के बारे में चर्चा किया था, जिसमें हम लोगों ने Down syndrome, Edward syndrome, Patau syndrome आदि के बारे में चर्चा किया था। आज के इस वीडियो में हम लिंग गुणसूत्रों की संख्या में होने वाले विकारों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें भी हम लोग दो प्रकार के विकारों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें से पहला है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, जो मनुष्य में सैंतालीस गुणसूत्र यानी एक गुणसूत्र के बढ़ जाने की वजह से होता है, यानी ट्राइसोमी ऑफ सेक्स क्रोमोजोम्स की वजह से होता है। इसी प्रकार से एक दूसरा रोग है जिसको टर्नर सिंड्रोम कहते हैं। ये 44 प्लस एक्स यानी 45 गुणसूत्रों के कारण होता है, अर्थात मोनोसोमी ऑफ सेक्स क्रोमोजोम्स की वजह से होता है, जिसका मतलब ये होता है कि मनुष्य के शरीर में पाए जाने वाले कुल 46 गुणसूत्रों में से यदि एक लिंग गुणसूत्र कम हो जाता है तो उसकी वजह से उस व्यक्ति में टर्नर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम जो एक गुणसूत्र के बढ़ जाने की वजह से होता है यानी ट्राइसोमी ऑफ सेक्स क्रोमोजोम्स की वजह से होता है, और दूसरा रोग टर्नर सिंड्रोम जो टोटल गुणसूत्रों में से एक गुणसूत्र के कम हो जाने की वजह से यानी मोनोसोमी ऑफ सेक्स क्रोमोजोम्स की वजह से होता है। इन दोनों लिंग गुणसूत्रों की संख्या में विकार वाले रोगों के बारे में इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे और इन सब बीमारियों की वजह जानेंगे और इसके लक्षणों को जानने की भी कोशिश करेंगे।
तो चलिए सबसे पहले जानते हैं क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के बारे में। दोस्तों, यह एक ट्राइसोमी ऑफ सेक्स क्रोमोसोम्स के कारण होने वाला रोग है, यानी यह लिंग गुणसूत्र में एकाधिसूत्रता, जिसको ट्राइसोमी होता है कहते हैं, के कारण उत्पन्न होता है। इसमें गुणसूत्रों की संख्या 44 प्लस एक्स एक्स वाई यानी 47 गुणसूत्रों के कारण होता है और इस विकार में यानी क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में टोटल गुणसूत्रों की संख्या एक बढ़ जाती है। और यह गुणसूत्र कौन सा बढ़ता है तो इसके बारे में अभी हमने आपको बताया कि यह दो लिंग गुणसूत्र जो मनुष्य में पाए जाते हैं उसमें एक एक्स्ट्रा गुणसूत्र के बढ़ जाने के कारण होता है। इस वजह से उसमें टोटल गुणसूत्रों की संख्या 46 न होकर के 47 हो जाती है, जिसके कारण क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम को समझने के लिए इस चित्र को देखिए। इसमें शुरू के 22 जोड़े गुणसूत्र हैं जो मनुष्य के ऑटोसोमल गुणसूत्र हैं और इसमें किसी में भी कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है। लेकिन एक जोड़ा गुणसूत्र जो अंतिम गुणसूत्र होता है, जिसको तेईसवां जोड़ा या लिंग गुणसूत्र या सेक्स क्रोमोजोम भी कहा जाता है। दोस्तों, नर में ये एक्स और वाई होता है जबकि मादा में एक्स एक्स होता है। लेकिन जिस व्यक्ति में क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है उसमें इन गुणसूत्रों में एक गुणसूत्र बढ़ जाता है और कुल गुणसूत्र एक्स एक्स वाई हो जाता है, यानी टोटल गुणसूत्रों की संख्या 46 न रह करके 47 हो जाती है और इस कारण से उस व्यक्ति में क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के लक्षण क्या-क्या होते हैं और इसको हम कैसे पहचान सकते हैं कि इस व्यक्ति में क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम उत्पन्न हो चुका है। दोस्तों, सन 1942 में एच एफ क्लाइनफेल्टर नामक अमेरिकन वैज्ञानिक ने इस प्रकार के असामान्य पुरुषों का वर्णन किया था और तब से इसका नाम क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम पड़ गया है। तो चलिए जानते हैं इसके लक्षण के बारे में। दोस्तों, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में उस व्यक्ति की लोअर आईक्यू हो जाती है, यानी उसका आईक्यू लेवल सामान्य पुरुषों, सामान्य व्यक्तियों से कम हो जाता है। इसके अलावा टॉल स्टैचर हो जाता है, यानी उसका शरीर बहुत ही लंबा हो जाता है। उसका पुअर मसल टोन हो जाता है, यानी उसकी मांसपेशियां बहुत कमज़ोर हो जाती हैं। रिड्यूस्ड सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाते हैं, यानी उसके सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर बहुत ही रिड्यूस हो जाते हैं। इसके अलावा गाइनेकोमेस्टिया हो जाता है, यानी यह होता तो एक पुरुष है लेकिन इसमें स्त्रियों के भी लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं। और इसके अलावा स्मॉल टेस्टिस हो जाती है, यानी उसके वृषणों का आकार छोटा हो जाता है और ऐसे व्यक्ति इनफर्टिलिटी यानी नपुंसक हो जाते हैं। इसके अलावा उनमें फ्रंटल बाल्डनेस एब्सेंट होता है, यानी सामने सर पे बाल नहीं होते हैं। Tendency to grow fewer chest hairs, यानी उनके सीने पर बहुत कम बाल पाए जाते हैं। उनका ब्रेस्ट डेवलप करने लगता है। Female type pubic hair pattern, यानी उसका फीमेल टाइप का प्यूबिक हेयर उत्पन्न होने लगता है। इसके अलावा उनके टेस्टिकुलर साइज बहुत ही स्मॉल हो जाते हैं। पुअर बियर्ड ग्रोथ हो जाती है, यानी ऐसे व्यक्तियों की दाढ़ी या तो नहीं निकलती या बहुत कम निकलती है। इसके अलावा नैरो शोल्डर्स हो जाते हैं, यानी उनके कंधे बहुत ही पतले होते हैं। इसके अलावा उनके हिप का साइज सामान्य पुरुषों से बहुत चौड़ा हो जाता है। और इसके अलावा लॉन्ग लेग्स, यानी उनकी टांगें एक सामान्य पुरुष की टांगों से बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती हैं। तो इस तरह से क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में एक सामान्य पुरुष की तुलना में बहुत ही अनेकों अलग से लक्षण प्रकट होने लगते हैं और जिस कारण से यह व्यक्ति एक आम व्यक्ति की तरह से अपना जीवन निर्वाह नहीं कर पाता है, क्योंकि ये होता तो एक पुरुष है, लेकिन इसमें कुछ स्त्रियों के भी लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं, जैसे इसके ब्रेस्ट डेवलप करने लगते हैं और मादा की तरह से ब्रेस्ट इनके डेवलप कर लेते हैं। इसके अलावा इनके वृषणों का आकार सामान्य पुरुषों के आकार से बहुत छोटा रह जाता है और इस कारण से ऐसे व्यक्ति नपुंसक हो जाते हैं, यानी बच्चे पैदा करने में असमर्थ हो जाते हैं। तो इसलिए यह बीमारी एक पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाली रोग है, जिसको क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम कहा जाता है और यह एक गुणसूत्र के बढ़ जाने से हो जाता है। तो चलिए अब जानते हैं दूसरी बीमारी जिसको टर्नर सिंड्रोम कहा जाता है। दोस्तों, यह लिंग गुणसूत्र में एक न्यून सूत्रता यानी मोनोसोमी के कारण होता है और इसमें गुणसूत्रों की संख्या 44 प्लस एक्स यानी 45 हो जाती है और यह एक मोनोसोमी का रोग है। और मोनोसोमी का मतलब होता है कि एक गुणसूत्रों की संख्या में कमी हो जाना और यह जो कमी होती है गुणसूत्र में वह ऑटोसोमल गुणसूत्र में न होकर सेक्स क्रोमोजोम यानी लिंग गुणसूत्रों में एक गुणसूत्र के कम हो जाने से हो जाता है, जिसके कारण टर्नर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है। एक टर्नर सिंड्रोम के व्यक्ति का यह कैरियोटाइप यानी कैरियोग्राम है। इसमें उसके 22 जोड़े गुणसूत्र, जिसको ऑटोसोमल गुणसूत्र कहते हैं, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन उसका एक जोड़ा जिसको सेक्स क्रोमोजोम या लिंग गुणसूत्र कहा जाता है, उसमें सामान्य व्यक्तियों में दो गुणसूत्र रहने चाहिए, लेकिन टर्नर सिंड्रोम वाले व्यक्ति में एक गुणसूत्र की कमी हो जाती है और केवल एक ही गुणसूत्र बचता है जो एक्स गुणसूत्र होता है। तो इस तरह से एक टर्नर सिंड्रोम वाले व्यक्ति में कुल गुणसूत्रों की संख्या 46 न होकर एक कम हो जाती है, यानी 45 रह जाती है और इस वजह से टर्नर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है।
तो चलिए अब जानते हैं कि यदि किसी व्यक्ति को टर्नर सिंड्रोम हो गया हो तो उसके शरीर में कौन-कौन से लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं और हम उसकी पहचान कैसे कर सकते हैं कि इस व्यक्ति को टर्नर सिंड्रोम हो चुका है। दोस्तों, ये ऐसी स्त्रियां हैं जिनमें दो लिंग गुणसूत्रों में से केवल एक एक्स गुणसूत्र ही उपस्थित होता है और इसमें 46 की जगह पर केवल 45 गुणसूत्र होते हैं। तो इसके शरीर में निम्न परिवर्तन हो जाते हैं। सबसे पहला होता है शॉर्ट स्टेचर, यानी इनका कद एक सामान्य स्त्री के कद से काफ़ी छोटा रह जाता है। इसके अलावा इनकी हेयर लाइन बहुत लो रहती है। शील्ड शेप्ड थोरैक्स होता है, यानी इनका थोरैक्स बहुत ही शील्ड शेप्ड का होता है। इसके अलावा वाइडली स्पेस्ड निपल्स होते हैं, यानी इनके निप्पल का साइज बहुत छोटा और वाइड होता है। इसके अलावा इनके मेटाकार्पल यानी फोर्थ नंबर के मेटाकार्पल बहुत छोटे होते हैं। स्मॉल फिंगर नेल्स हो जाते हैं। इसके अलावा ब्राउन स्पॉट्स इनकी पूरी बॉडी पे पाए जाते हैं। इसके अलावा कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक्स फेशियल फीचर्स हो जाते हैं, यानी इनके फेशियल फीचर्स का आकार चेंज हो जाता है। फोल्ड ऑफ स्किन हो जाती है, कॉन्स्ट्रिक्शन ऑफ एओर्टा हो जाता है। इसके अलावा इनके ब्रेस्ट पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाते और एल्बो डिफॉर्मिटी हो जाती है। इसके अलावा रूडिमेंट्री ओवरीज प्रेजेंट होती है, यानी इनकी ओवरी तो होती है लेकिन वो ओवरी बहुत ही अल्प विकसित या अविकसित होती है। Gonadal streak under developed gonadal structures, यानी पूरी तरह से इनका जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वो अनडेवलप रह जाता है और ऐसी स्त्रियों के मेंस्ट्रुअल साइकिल भी नहीं होती। इस वजह से ऐसी स्त्रियां पूरी तरह से बांझ होती हैं और बच्चा पैदा करने में असमर्थ होती हैं, क्योंकि इन स्त्रियों के ही के ओवरी के द्वारा अंडों का फॉर्मेशन ही नहीं हो पाता और इस वजह से ऐसी स्त्रियां कभी भी फ्यूचर में बच्चे पैदा नहीं कर पाती। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो टर्नर सिंड्रोम में केवल एक एक्स गुणसूत्र के कम रह जाने की वजह से ऐसी स्त्री अल्प विकसित स्त्री पैदा होती है और ऐसे स्त्री कभी भी संतान उत्पन्न नहीं कर पाती और इसके अलावा उसके बॉडी में बहुत सारे कैरेक्टर भी चेंज हो जाते हैं। तो इस तरह से टर्नर सिंड्रोम भी एक प्रकार का पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाला रोग है और यह केवल गुणसूत्रों की संख्या में एक गुणसूत्र के कम हो जाने की वजह से हो जाता है।
तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोगों ने ट्राइसोमी यानी सेक्स क्रोमोजोम में ट्राइसोमी से होने वाले रोग, जिसको क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम कहा जाता है, के बारे में विस्तार से चर्चा किया और यह जाना कि ऐसे पुरुष पूरी तरह से अल्प विकसित होते हैं और ऐसे पुरुष में मादा के भी लक्षण प्रकट हो जाते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने एक टर्नर सिंड्रोम के बारे में भी चर्चा किया, जो सेक्स क्रोमोजोम में मोनोसोमी होने के कारण होता है और ऐसी स्त्रियां एक सामान्य स्त्री से बहुत ही अल्प विकसित रह जाती हैं और इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी अनडेवलप होता है, जिस कारण से ऐसी स्त्रियां पूरी तरह से बांझ होती हैं और बच्चा पैदा करने में असमर्थ होती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको आज का यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल लगा होगा और आपको आज का यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। धन्यवाद। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा इसे हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।